जी राम क्या है, सर्वप्रथम चार पंक्तियां सुनिएगा। राम क्या चीज है कि मर्यादित पैगाम राम है, मर्यादित पैगाम राम है, अच्छाई के नाम राम है। मर्यादित पैगाम राम है, अच्छाई के नाम राम है, सच्चे अर्थों में समझे तो जीवन के धनधाम राम है। सच्चे अर्थों में समझे तो जीवन के धनधाम राम है। आज सदियों बाद ये राम मंदिर बना है बन और उद्घाटन भी होने वाला है। हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी और तमाम गेस्ट आने वाले हैं। तो चार पंक्तियां ये सुनिएगा कि आज आज युगों के बाद अवध अनमोल सुखद पल आए हैं। पाँच सौ सदियों बाद आया है। तब देखिएगा कि कि आज युगों के बाद अवध अनमोल सुखद पल आए हैं। आज युगों के बाद अवध अनमोल सुखद फल आए हैं। टाट छोड़कर ठाट बाट से राम लला छब छाए हैं। टाट छोड़कर ठाट बाट से राम लला छब छाए हैं। पूर्ण हुई है सदियों की वो आज प्रतीक्षा भक्तों की। पूर्ण हुई है सदियों की वो आज प्रतीक्षा भक्तों की। भव्य दिव्य मंदिर में देखो राम लला मन भाए हैं। भव्य दिव्य मंदिर में देखो राम लला मन भाए हैं। और राम भगवान तो सब पर कृपा बरसाते हैं। और कुछ लोगों को निमंत्रण गया वो नहीं आए, लेकिन तब भी वो सब पर सबके भगवान हैं। तब सुनिएगा कि राजा रंक फकीर सभी पर कृपा वारी बरसाते जो, राजा रंक फकीर सभी पर कृपा वारी बरसाते जो, भूले भटके राही को भी मंजिल तक पहुंचाते जो, भूले भटके राही को भी मंजिल तक पहुंचाते जो, जग के स्वामी रामचंद्र जी करुणा के सुख सागर हैं। गीध निषाद रीछ कप भीलों तक को गले लगाते जो, गीध निषाद रीछ कप भीलों तक को गले लगाते जो। और ये भी सुनिएगा चार पंक्तियां कि श्री राम जी सागर का अभिमान मिटाने वाले हैं। जो अभिमान कर रहे हैं उन उनका भी अपमान चकनाचूर कर देते हैं। वो रावण जैसे त्रिलोक विजयी का भी अभिमान चकनाचूर करने वाले राम जी हैं। और आज के जो ये रावण हैं इनकी तो बात जाने दीजिए। और तब चार पंक्तियां सुनिएगा कि श्री राम जी सागर का अभिमान मिटाने वाले हैं, रावण जैसे पापी को सुरलोक पठाने वाले हैं। श्री राम जी सागर का अभिमान मिटाने वाले हैं, रावण जैसे पापी को सुरलोक पठाने वाले हैं। राम नाम जपने से ही भवपार सभी हो जाते हैं।
राम नाम जपने से ही भवपार सभी हो जाते हैं, जन्म मृत्यु के बंधन से प्रभु मुक्ति दिलाने वाले हैं, जन्म मृत्यु के बंधन से प्रभु मुक्ति दिलाने वाले हैं। और ये भी चार पंक्तियां सुनिएगा कि हर एक पापी तर जाता है लेकर राम सिया का नाम, हर एक पापी तर जाता है लेकर राम सिया का नाम, उनके ही सुस्मरण मात्र से बन जाते हैं सारे काम। और सारे तीर्थ समाहित हैं श्री राम सिया के चरणों में, सारे तीर्थ समाहित हैं श्री राम सिया के चरणों में। प्रेम से बोलो जय श्री राम सीता राम जय सीता राम, प्रेम से बोलो जय श्री राम सीता राम जय सीता राम। और अंत में भगवान श्री राम के चरणों में चार पंक्तियां निवेदित करते हुए अपना काव्य पाठ अंतिम छोर तक पहुंचाता हूं कि कि पूज्य राघव की महिमा मैं गाता रहूं, पूज्य राघव की महिमा मैं गाता रहूं, उनके चरणों में मस्तक झुकाता रहूं। पूज्य राघव की महिमा मैं गाता रहूं, उनके चरणों में मस्तक झुकाता रहूं। हर जन्म प्रभु कमल पद की भक्ति मिले, दिव्य वरदान रघुवर से पाता रहूं, दिव्य वरदान रघुवर से पाता रहूं। धन्यवाद।